दोस्तों अगर आपके पास इस्रम कार्ड है तो 30 जनुवी से पहले पहले आपको ये चार नियम पता होने चाहिए वरना एक-एक हजार रुपे आपको नहीं मिलेंगे चलिए आपको पताते हैं वो चार नियम क्या है सरकार दोरा सरमिकों को परतीमा 500 रुपे देनी की इनांस्मेंट के वाद राज के अंतरगत ही सरम कार धारकों की संख्या लगातर बढ़ती जा रही है अभी तक परदेश सरकार के अधीन आने वाले सभी सरमिक पात्र मज़़ों का रेजिस्ट्रेशन 8.5 करोड के पार पहुँच चुका है सरमिकों के खाते में सरकार की तरफ से उनका सरमिकों के खाते में सरकार के तरफ से उनका 1,000 रुपी की किस ट्रांसफर क्या जा चुका है प्रंक तू बहुत सरे सरमिक ऐसे भी हैं जिनको 1,000 रुपे अभी भी नहीं मिला है तो वो रुपे कब आएंगे इसके बारे में आप लोगों को अभी डिटेल से बताएंगे तो वीडियो में लाश्टक बने रही दोस्तो अब वाकारण सामने आ गया है या फिर कह लीजिए आपकी गलती सामने आ गई है जिसकी वज़े से यह पैसा आप लोगों को नहीं मिला है तो वह आप लोग बेंक में यह पैसा कैसे ले सकते हैं दोस्तो अगर वीडियो नॉलेजवल है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें दोस्तो सरकार की तरफ से 1000 रुपे किस्त भेजना शुरू कर दी गई है परन्तु जिन गलतियों को आपको सुरी यह आ जाता है आपको सुधारना है वह क्या है चलिए आप लोगों को बताते हैं अगर आपने अपना सरम कार्ड बनवाया है तो आपको अपना आधार कार्ड अपने बेंग के खाते से लिंक कराना होगा अगर आपका खाता आपके आधार से लिंक नहीं है तो आप तीस तारीक से पहले-पहले सुधार ले नमबर दो आधार कार्ड से अपना मुबाइल न तो दोस्तों आपको ये स्रम कार्ट मिल जाएगा लेकिन 2000 रुपे आपको प्राप्त नहीं हो सकते तीसरा नियम है अगर आप एक किसान है और आपको किसान सम्मान निदी योजना के तहट पैसा नहीं मिल रहा है तो आप स्रम कार्ट के जरिए इसे बनवा कर अपना 1000 रुपे प्राप्त कर सकते हैं लेकिन साथ ही आपको किसान योजना से अपना रेजिस्टेशन नंबर सोरी ये आजाता है कराना होगा तब ही आप ये पैसा ले सकते हैं और आगे भी उन्हें लाद दिया जा सकता है दोस्तों आपको 30 जनेरी से पहले पहले आपको ये चार नियम या चार गलतिया सुधार लेनी है अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले